सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बजाज फाइनेंस शेयर के बारे में। अब इस स्टॉक में कल के लिए हमारे लिए क्या लेवल्स होने वाले हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। तो आज के दिन अगर आप इस स्टॉक को देखोगे तो यहाँ पे स्टॉक को रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा है और रेजिस्टेंस कौन सा है मैं आपको ड्रॉ करके बताता हूँ। ये जो लेवल था seven thousand four hundred fifty four rupees का, ये यहाँ पे इसके लिए रेजिस्टेंस का काम करने वाला था। अब रेजिस्टेंस का काम कैसे करने वाला था मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ जल्दी से। अगर आप देखोगे पिछली बार इसी एरिया के अराउंड में हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला था और फिर उसके बाद काफ़ी डेज में यहाँ पे ये स्टॉक इसी रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा था, ऊपर नीचे ऊपर नीचे मूव कर रहा था। फाइनली इस कैंडल में ब्रेकआउट दिया था बट रीटेस्ट के टाइम पे यहाँ पे ये फेल होकर सीधा इसी रेंज के अंदर वापसी आ चुका है। तो अब यहाँ पे हो सकता है कि हमें आगे आने वाले कुछ डेज में दोबारा इसी रेंज के अंदर ट्रेड करता हुआ दिखे। रेंज कौन सी है, रेंज का मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे seventy two hundred and seventy four hundred fifty rupees की जो रेंज है, इसी रेंज के अंदर स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिख सकता है हमें आने वाले कुछ डेज में। और फिर इस रेंज का जिस भी साइड ब्रेकआउट होगा, जैसे मान लो अगर ऊपर की साइड ब्रेकआउट होता है तो फिर हमें यहाँ पे अप साइड का मूव देखने को मिलेगा काफ़ी ज़बरदस्त। यहीं पे अगर ये इसको नीचे की तरफ ब्रेक कर देता है तो फिर हमें यहाँ पे डाउन साइड का मूव देखने को मिलेगा। दोनों ही केसेस में यहाँ पे हमें बड़ा मूव देखने को मिलेगा जिस भी साइड ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होगा। तो, तो यही लेवल्स अभी फिलहाल के लिए ध्यान में रख के चलना। आज आप देखोगे तो ऊपर से आपको रिजेक्शन भी देखने को मिला है, तो स्टॉक अभी हो सकता है कि सेवेंटी टू हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड तक आता हुआ देखने को मिले और फिर उसके बाद वहीं से रिवर्स कर जाए। तो यही रेंज के अंदर अभी ट्रेड करता हुआ दिख सकता है। आने वाले कुछ डेज में देखते हैं कि इसमें कैसा मूवमेंट रहता है, उसके बाद फिर हम इस स्टॉक के बारे में आगे बात करेंगे। I hope ये लेवल्स आपको क्लियर हो गए होंगे। किसी भी और स्टॉक को लेकर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हो, मैं उसको अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लूँगा। सो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।